Bible पढ़ना क्या है? सिर्फ चैप्टर पढ़ना Bible पढ़ना नहीं है। Bible पढ़ने में चार चीजें आती हैं। पहला, Bible पढ़ना। दूसरा, उसको मनन करना। तीसरा, उसको याद करना। और चौथा, जो आप पढ़ रहे हैं उसको अपने जीवन में लागू करना। अगर Bible का वचन आपके जीवन में लागू नहीं हो रहा है, अगर आप परमेश्वर के वचन के अनुसार अपने जीवन को नहीं चला रहे हैं, तो मेरी बहन, मेरे भाई, आज नहीं तो कल शैतान आपको पीछे लेके जाएगा। आप छोटी सी भी विपत्ति को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे अगर वचन आपके अंदर नहीं है, नहीं कर पाएंगे। आप शैतान को नहीं जानते। मैं आपको एक बात बताऊं, शैतान आपको आपसे ज्यादा जानता है। वो आपकी हर कमजोरी को जानता है। उसको पता है कि आप शरीर की किस अभिलाषा से फिसल सकते हैं। उसको पता है कि कौन सी आंखों की लालसा आपको पीछे ले जाएगी। उसको पता है और वो उसी हिसाब से आपके जीवन में काम करता है। लेकिन चूंकि आपके अंदर वचन नहीं है, इसलिए आप परमेश्वर की आत्मा की अगुवाई में नहीं चल रहे हैं। वचन ही आपको ज्ञान देता है। वचन ही आपको बताएगा कि परमेश्वर क्या है। वचन ही आपको बताएगा कि परमेश्वर ने आपके लिए कौन-कौन सी योजनाएं बनाई हैं। वचन ही बताएगा कि परमेश्वर आपकी अपनी योजनाओं को आपके जीवन में कैसे पूरा कर रहा है। वचन ही आपको उसके प्यार के बारे में बताएगा। वचन ही आपको शक्ति देगा। वचन ही आपके अंदर ज्योति लाएगा। वचन ही आपको अंधकार से दूर रखेगा। और हम क्या करते हैं? हम यहां सिर्फ अपने शरीर की इच्छाओं के लिए आते हैं, अपनी नौकरी के लिए आते हैं, अपने धंधे के लिए आते हैं, अपने बेटी की शादी के लिए आते हैं, इन छोटी चीजों के लिए आते हैं और सोचते हैं चर्च में होगा और निकल जाते हैं। जो सुना है उसको याद ही नहीं रखते, उसको समझने की कोशिश ही नहीं करते हैं। ये परमेश्वर ने पवित्र शास्त्र क्यों लिखा है, कोशिश ही नहीं करते हम बिल्कुल भी। हम समझते हैं कि संडे संडे हमारा चर्च में आना बहुत है, कभी दिक्कत हुई तो एक स्तुति आराधना का गीत गाना बहुत है, पास्टर ने कहा है चलो एक चैप्टर पढ़ लेते हैं। नहीं मेरी बहन, नहीं, अंतिम समय है, ये ही हमारा भोजन है।
यही है। आज आप इसको लेके चलेंगे, कल ये आपको लेके चलेगा। मैं आपको बता रहा हूं, कोई भी आकाश और पृथ्वी टल जाएंगे लेकिन परमेश्वर के मुख से निकला वचन नहीं टलेगा। इसलिए इस पर ध्यान दीजिए। जो मैं कहता हूं उस पर भी मत दीजिए। अगर मैं कहता हूं मेरी बात को इसमें देखिए, अगर मेरी बात इससे अलग है तो मुझ पर विश्वास मत करिए, इस पर विश्वास करिए, क्योंकि यह सत्य है और कुछ नहीं है सत्य। यह बताता है कि हम कहां से आए हैं, हमें यहां क्या करना है और हमें कहां जाना है। सिर्फ Bible बताती है हमको। Praise the Lord. मैं आपको बताऊं एक चीज, 80% आपकी प्रॉब्लम आपकी वजह से है। आपका दुश्मन शैतान नहीं है, आपके दुश्मन आप हैं, क्योंकि आप परमेश्वर को समझना नहीं चाहते। उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान किया है, बलिदान। आप उसको समझिए। यीशु मसीह के शरीर का बलिदान किया है उसने। जब तक हम अपने शरीर का बलिदान नहीं करेंगे, हम उस जैसे नहीं हो पाएंगे। आप इसलिए यीशु के बलिदान को नहीं समझ पा रहे हैं क्योंकि आप बलिदान नहीं कर रहे हैं। आप अभी तक शरीर की अभिलाषाओं और आंखों की लालसाओं में हैं, इसलिए आप यीशु के बलिदान को नहीं समझ पा रहे हैं। इसलिए अभी तक आप पैसों में, गाड़ियों में, बंगलों में ही जिंदगी में आप समझ रहे हैं। पैसा, नौकरी, चाकर, उसको ही आप अपना सब कुछ समझते हैं। कुछ भी नहीं है, वो कुछ भी नहीं है। मैं सच बता रहा हूं, आज है कल नहीं रहेगा, नहीं रहेगा। अभी टर्की में भूकंप आया था, वहां का मैंने आपको बताया था। एक आदमी ने गवाही दी कि मैं एक आदमी के संग उसके किराए के मकान में रहता था और वो मुझे रोज़ कहता था कि चार महीने हो गए तुम्हें निकाल दूंगा मैं, किराया दे, किराया दे। और वो कहता है आज मेरे साथ हम दोनों भीख मांग रहे हैं रोटी के लिए। उसके सात मकान थे, मेरा एक भी मकान नहीं था, लेकिन मेरी और उसकी स्थिति आज एक ही है। खत्म हो गए सारे मकान एक ही झटके में। जितना पैसा था बैंक में खत्म कर लीजिए आप। इसलिए वचन क्या कहता है कि मनुष्य रोटी से नहीं परमेश्वर के मुख से निकले वचनों से जीवित रहेगा।
अगर आप चाहते हैं वो जीवन जो यीशु ने आपको दिया है वो इन वचनों में है, लेकिन वो वचनों में नहीं है। आपने वचन सुनने, वचन को सुनना और सुनकर विश्वास करना, उस पर अमल करना, अगर आप वो नहीं करते हैं तो फायदा नहीं है। 20 साल से लोग आ रहे हैं, 25 साल से आ रहे हैं कलीसिया में, कुछ नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, सुकून नहीं है, पैसा है सुकून नहीं है, व्याकुलता है, टेंशन है, इनसिक्योरिटी है अभी भी। अरे प्रभु के होने के बाद भी इनसिक्योरिटी है। आप समझ रहे हैं? जब तक आप इसको अंदर नहीं लेते, इसलिए मैं कहता हूं कि लिख लिया करिए जब मैं वचन बांटता हूं, घर में जाकर उसको पढ़िए, उसको समझिए। एक ही बार में नहीं आएगा वचन, कम से कम रोज आधा घंटा दीजिए उस वचन को, समझिए परमेश्वर ने क्या कहा था, पास्टर ने क्या कहा है, क्यों ऐसा कहा है। उसमें अपने विश्वास को आप खोजिए, उस वचन में मैं कहां हूं, क्या देना चाहता है, क्या परमेश्वर हमें बताना चाहता है। यीशु मसीह ने जब भी किसी को चंगा किया, एक बात कही कि तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है। आमीन। उसने ये नहीं कहा कि मैंने चंगा किया, देखा मैंने हाथ रखा और तू चंगा हो गया। क्या कहा? तेरे विश्वास ने चंगा किया है। आपको पता है, आपका विश्वास आपको स्थिरता देता है, और अगर आपका विश्वास ही नहीं है तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। किसी भी फील्ड में जहां आप काम कर रहे हैं, अगर आप विश्वास के संग काम नहीं करेंगे, आप वो आशीष सुकून नहीं पाएंगे। आप अपने मां-बाप के घर में रह रहे हैं, अगर मां-बाप पर विश्वास नहीं करेंगे, आपका संबंध अच्छा नहीं होगा। बाप बच्चों पर विश्वास नहीं करेगा, बच्चे बाप पर विश्वास नहीं करेंगे, वो संबंध अच्छा नहीं होगा, नहीं सुकून होगा। कब आप में शक्ति आएगी? विश्वास के द्वारा। विश्वास की आत्मा आपके अंदर होनी जरूरी है। मेरे परमेश्वर ने कहा है, यिर्मयाह 29 का 11 क्या लिखता है कि यहोवा की वाणी है कि उसने हमारे लिए अद्भुत आशीषित योजनाएं बनाई हैं जो हानि की नहीं है, लाभ की हैं। लिखा हुआ है। कितने विश्वास करते हैं इस वचन पर? Praise the Lord. आपके लिए जो परमेश्वर ने योजनाएं बनाई हैं वो हानि की नहीं है, लाभ की हैं। और अंत में आपको कुशलता मिलेगी। कुशलता आपकी आशा पूरी करूंगा मैं। आपके जीवन के अंत में, आपकी विपत्ति के अंत में, आपके परीक्षा के अंत में आपकी आशा पूरी होगी। ये कौन कह रहा है? मैं। आप क्यों गलत निर्णय लेते हैं? मसीह होने के बाद भी आपका निर्णय गलत होता है। आप कई कई गलत डिसीजन ले लेते हैं मसीह होने के बाद, और आप हार जाते हैं। आप, आप अपने आप को हारा हुआ महसूस करते हैं क्योंकि आपका निर्णय गलत है। क्यों गलत निर्णय है? क्योंकि आपके अंदर विश्वास की आत्मा नहीं है। आपके अंदर विश्वास की आत्मा नहीं है। जो आपके लिए मरा आप उस पर विश्वास नहीं कर रहे हैं। जो पिता आपके लिए कमा रहा है आप उस पर विश्वास नहीं कर रहे हैं। जो मां रात दिन आपके लिए जाग रही है, मेहनत कर रही है, पत्थर तोड़ रही है, आपके लिए रोटी बना के ला रही है, आप उस पर विश्वास नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपके अंदर विश्वास की आत्मा नहीं है। इसलिए आपको सुख नहीं मिल रहा। इसलिए आप जो कर रहे हैं उसमें आपको व्याकुलता है, इनसिक्योरिटी है कि जो मैं कर रहा हूं सही कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं। आप में शांति नहीं है। यीशु कहता है यूहन्ना 14:27 में कि मैं तुम्हें अपनी शांति दिए जाता हूं, संसार की शांति नहीं। संसार की शांति यही है, आज अगर आपके पैसे आए आपको शांति मिल रही, जहां पैसे चले गए अशांति आ गई। ये शांति नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके अंदर विश्वास की आत्मा नहीं है। यीशु मसीह क्या देना चाहता है? जब यीशु मसीह ने आपको चुना तो उसने आपको विश्वास दिया। विश्वास एक वरदान के रूप में दिया। जब वो चेले नाव में जा रहे थे और तूफान के आने से, लहरों के डगमगाने से वो डर गए और बोले, गुरु उठ, हम मरे जा रहे हैं। यीशु मसीह ने उठते ही लहरों और आंधियों को डांटा और उनसे पूछा, तुम्हारा विश्वास कहां है? बड़ा अजीब, कोई अगर अनजाना आदमी है, अन्य जाति का आदमी है जिसको यीशु मसीह के बारे में नहीं पता है, वो कहेगा कैसा गुरु है यार, ये नहीं पूछा कि तुम्हें कहीं लगी तो नहीं, तुम ठीक तो हो। इमीडिएट कहता तेरा विश्वास कहां है? मैन, क्योंकि नाव पे चढ़ने से पहले, चुनने से पहले यीशु मसीह वरदान की, विश्वास की आत्मा दे चुका है आपको। आप यहां कैसे बैठे? आप सबके अंदर विश्वास की आत्मा है, लेकिन कम है।
वचन आपके अंदर विश्वास की आत्मा को दृढ़ करता है। क्योंकि आप सुनकर देखकर विश्वास तो कर रहे हैं, लेकिन वो विश्वास की आत्मा जो परमेश्वर ने दी है उसको आप दृढ़ नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उस वचन के अनुसार आप चल नहीं रहे हैं। आप इसे बहुत पढ़ भी रहे होंगे Bible, हो सकता है मनन भी कर रहे हैं, ये बच्चे याद कर रहे हैं, आप भी याद कर रहे होंगे, लेकिन उन वचनों को आप व्यवहारिक रूप में अपने जीवन में नहीं उतार रहे हैं, इसलिए आपका जीवन नहीं बदल रहा, नहीं बदलेगा अगर आप उस वचन के अनुसार जीना नहीं चाहेंगे तो। बोलना तो आसान होता है। मेरा वचन आप पर इफेक्ट कब करेगा? जब मैं उस वचन के अनुसार चलूंगा। अगर मैं आपसे बोलूंगा झूठ मत बोलना और मैं ही झूठ बोलूंगा तो वो वचन आप पर इफेक्ट नहीं करेगा। अगर मैं बोलूंगा झूठ नहीं बोल रहा हूं और मन से आप जानते हैं कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं और मैं भी झूठ नहीं बोल रहा हूं, तो वो वचन आप पर इफेक्ट करेगा। फैक्ट है। यीशु ने कहा विश्वास की आत्मा, विश्वास करो, क्योंकि उसने विश्वास किया। Praise the Lord. Hello, उसने विश्वास किया। क्या ज्ञानी था यीशु मसीह, सर्वस्व ज्ञानी था, लेकिन जब भी वो धरती पर रहा तो बेटा बनकर रहा, बाप बनकर नहीं रहा। उसने कहा मैंने अपने बाप से सीखा है। आप बाप बनने की कोशिश करेंगे कुछ नहीं हासिल होगा आपको। यीशु मसीह ने बहुत, अभी मैं डीलू से भी बात कर रहा था, बहुत अच्छी बात पहली Bible में सिखाने के लिए क्या कहा यीशु मसीह ने? मत्ती ग्यारह, मैथ्यू इलेवन ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन के बाद, हे सब थके हुए बोझ से लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। और उसका ट्वेंटी नाइन क्या है?
मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो,
मुझसे सीखो,
क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ।
हाँ, पूरी Bible में यीशु मसीह ने खुद से सीखने के लिए एक ही बात कही है, मुझसे सीखो क्योंकि मैं मन में दीन हूं और नम्र हूं। जब तक आप में दीनता और नम्रता का गहना या स्वभाव नहीं आएगा, विश्वास की आत्मा आपके अंदर काम नहीं करेगी।
उसने लिखा हुआ है, तब तुम अपने मन में विश्राम पाओगे, सुकून पाओगे, शांति पाओगे, आनंद पाओगे, जब तुम में दीनता और नम्रता की आत्मा आएगी, तब तुम्हारे अंदर विश्वास होगा। यस, मेरे परमेश्वर ने जो कहा है वो होगा। फिर मुझे इन छोटी बातों पर मन नहीं लगाना है। मेरे जीवन का खर्चा कौन चलाएगा? प्रभु। कहीं Bible में लिखा है कि तू कमाएगा तो ही आगे बढ़ेगा? क्या लिखा हुआ है मत्ती छह का तैंतीस में या इकतीस भी पढ़ लो, मैं तो सिक्स आपका ट्वेंटी वन, तू क्या खाएगा, तू क्या पहनेगा, तू क्या पिएगा, इसकी चिंता मत कर, लिखा है। क्योंकि पहले मेरे राज्य की खोज कर, फिर ये सारी चीजें तेरे पीछे आएंगी, लिखा है।
लिखा है।
कितने विश्वास करते हैं प्रभु के वचन पर? हालेलुया। परमेश्वर की धार्मिकता क्या है? परमेश्वर की धार्मिकता जानते हैं? परमेश्वर की धार्मिकता क्या है? आज मैं आपको बताता हूं। उत्पत्ति जेनेसिस 15 4 5 6।
तब यहोवा का यह वचन उसके पास पहुंचा, वह तेरा वारिस न होगा, तेरा जो निज पुत्र होगा वही तेरा वारिस होगा।
हाँ।
और उसने उसको बाहर ले जाके कहा, आकाश की ओर दृष्टि करके तारागण को गिन, क्या तू उनको गिन सकता है?
हाँ।
फिर उसने उससे कहा, तेरा वंश ऐसा ही होगा। उसने यहोवा पर विश्वास किया और यहोवा ने इस बात को उसके लेखे में धर्म गिना।
आमीन। उसका विश्वास करना उसकी धार्मिकता गिना गया। क्या उस समय तक वो पिता था? क्या उसके बच्चा था? उसकी बीवी बांझ थी, उसकी उम्र हो चुकी थी। वो खुद मन में सोचता था, दुनिया कहती थी, उसके रिश्तेदार कहते थे कि ये बांझ है, ये बाप, बाप नहीं बन सकता, ये मां नहीं बन सकती, सारे। तो धार्मिकता क्या हुई? परमेश्वर की धार्मिकता क्या हुई? ध्यान से समझिए। यहोवा इस इब्राहिम का विश्वास उसकी धार्मिकता गिना गया। उसकी धार्मिकता पता क्या है? जो परमेश्वर ने आप पर कृपा की है, ना ही आपने उसको पाया है और ना ही आपने उसको देखा है, और फिर भी आपने विश्वास किया कि वो मुझे मिलेगी। यह है परमेश्वर की धार्मिकता। यह है परमेश्वर पर विश्वास करना। जो परमेश्वर ने कहा है आपने उसको नहीं देखा, जो परमेश्वर ने आप पर कृपा की है, प्रॉमिस, प्रॉमिस दिया है, आपने उसको नहीं पाया, लेकिन फिर भी आप विश्वास करते कि मुझे मिलेगा।
This is call. इसीलिए तो वो कहता है, अ, मरकुस ग्यारह का तेईस चौबीस कि तू उस पहाड़ से बोल, उठ और पर्वत पर जा लग, हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? क्योंकि आपके अंदर विश्वास की आत्मा है। मैं विश्वास कर रहा हूं, क्या मैं उठाऊंगा पहाड़ को? कौन उठाएगा पहाड़ को? कब उठाएगा? जब आप परमेश्वर के अनुसार चलेंगे। आपके जीवन में कब पहाड़ उठेंगे? देखिए, परमेश्वर चाहता है आपके जीवन से पहाड़ उठाना। क्या आपको परमेश्वर ने इसलिए चुना है कि आप चिंतित रहें? कभी सोचा है आपने कि यीशु मसीह ने अपना बलिदान, अपना लहू, उनतालीस कोड़ों की मार, इतना दर्द, इतनी बेइज्जती इसलिए सही है कि आप चिंतित रहें? आप अभी भी सोचें कि साहब मेरा, मुझे मेरा कहां पर होगा लालन पालन, मुझे कहां से मिलेगा? अभी भी अगर मैं ये सोचूं तो मैं मसीह नहीं हूं, मैं मसीह नहीं हूं। आमीन। विश्वास की आत्मा कहती है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि वो तुम्हें मिल गया है और वो तुम्हें मिल जाएगा। प्रार्थना करके किसको मांगना है? मुझसे बात करिए, किसको मांगना है? प्रतीति किसको करनी है? लेकिन वो किससे करनी है? विश्वास के संग। आप लोग एक प्रार्थना कराते हैं एक पास्टर से और प्रतीति, फिर आप दूसरे पास्टर को फोन करते हैं, फिर आप दूसरी बहन को फोन करते हैं। इसका मतलब आपने प्रतीति की नहीं। और मैं आपको सच बोल रहा हूं, आपकी प्रार्थनाओं में वो बल होना चाहिए। मैं आपके लिए प्रार्थना करता हूं, जिस विश्वास से मैं आपके लिए प्रार्थना करता हूं, क्या उसी विश्वास से आप मेरी प्रार्थना को कबूल कर रहे हैं? जब मैं आपके लिए रोकर विश्वास के संग प्रार्थना कर रहा हूं और आपका मन कहीं और जा रहा है, कैसे होगा? नहीं होगा। आपने खुद अपने जीवन में अपनी आशीषों के सामने दीवार खड़ी कर दी है, क्योंकि आप ये, आप इस ड्यूटी को तो निभा रहे हैं कि प्रार्थना पास्टर से करा लें, लेकिन आप उस वचन को, उस प्रार्थना को ईमानदारी के संग ले नहीं रहे हैं। आप ये महसूस, जब तक आप महसूस नहीं करेंगे कि यस ये हो जाएगा, ये हो गया है, दो व्यक्ति जब एक ही इच्छा के लिए प्रार्थना करते हैं, आप समझिए इस वचन को, मत्ती अठारह का उन्नीस बीस में लिखा हुआ है, जब दो व्यक्ति एक ही इच्छा के लिए प्रार्थना करते हैं तो एक ही मन से, पढ़िए बेटा वो पढ़िए नाइनटीन।
फिर मैं तुमसे सच कहता हूँ, यदि तुम में से दो जन पृथ्वी पर किसी बात के लिए एक मन होकर उसे मांगे तो वह मेरे पिता की ओर से जो स्वर्ग में है उनके लिए हो जाएगी।
हेलो, ध्यान से इस वचन को समझिए, यही है, हम वचन को नहीं समझते। जब दो व्यक्ति एक ही इच्छा के लिए एक ही मन से मांगे, आप दोनों का मन एक होना चाहिए। अगर आपको नौकरी चाहिए तो जिस तड़प से मैं प्रार्थना कर रहा हूं कि आपकी नौकरी मिले, उसी तड़प से, उसी मन से आपको भी वही इच्छा रखनी है। जब दो व्यक्ति एक ही मन से, मन आपका एक होना चाहिए। हम घर में कभी प्रार्थना करते हैं, आपका मन कहीं जा रहा है, पत्नी का मन कहीं, पति का मन कहीं, नहीं होगा। मैं अपनी पत्नी को मन खुश करने के लिए चलो यार ये कह रही है कर लेता हूं, नहीं होगा। इसलिए कई घरों में प्रार्थनाएं तो हो रही हैं, लेकिन कई घरों में परमेश्वर की इच्छा पूरी नहीं हो रही है, क्योंकि एक मन नहीं है। एक मन एक दृष्टिकोण, फिलिप्पियों की पत्री में लिखा हुआ है, फिलिप्पियों दो का दो, एक मन एक दृष्टिकोण से ही हमें आगे बढ़ना है। कलीसिया में जब मैं चंगाई के लिए प्रार्थना करता हूं, अगर आपका मन एक नहीं होगा, चंगाइयां नहीं होंगी, कम होंगी। आपका मन, आपका मन, एक बहन को अगर टांग में दर्द हो रहा है, अगर वो कहती है कि हाँ मेरी टांग में दर्द हो रहा है, तो अगर मैं प्रार्थना कर रहा हूं उस बहन के लिए कि इसके टांग का दर्द दूर हो, तो आपको भी वहीं घर बैठे बैठे प्रार्थना करनी है कि प्रभु दया कर इस बहन का दर्द दूर हो। आप तमाशा नहीं देखें, अच्छा अभी देखो पास्टर कौन सी भाषा कैसे करता है ये यार, हैं? ऊंचा बोल रहा है, नीचे बोल रहा है। आमीन। आपके मन में होना चाहिए कि नहीं। आमीन। हम किसके लिए चुने गए हैं? कभी आपने सोचा है कि हमको छुटकारा क्यों दिया है? मुझे पापों श्रापों से मुक्त क्यों किया है? कभी सोचा है आपने? ताकि मैं दूसरों के लिए आशीष का कारण बनूं। ये जीवन मेरा नहीं है। मुझे मंदिर जरूर बनाया, पहला कुरिन्थियों छह का उन्नीस, लेकिन मैं अपना नहीं हूं।
मसीह जीवन में अगर आप मसीह हैं, आज से अपने खुशियों को, अपने आप को अपना कहना छोड़ दीजिए, दूसरों के लिए सोचना शुरू करिए, प्रभु आपके लिए सोचेगा। जिस दिन आप मैं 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 करते रहेंगे, मेरा ये मेरा ये मेरा मैं, कुछ नहीं होगा। यहाँ चर्च से जाते हैं और आपको पता लगता है कि लास्ट संडे जो मेरी बहन मेरे पड़ोस में बैठी थी वो बेचारी दुखी है, उसकी नौकरी छूट गई है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, उसके पति ने उसको मारा है। क्या कभी आपने अपने घर में बैठ के उसके लिए प्रार्थना की है? कभी उसको फोन करके पूछा कि मेरी बहन अब कैसी हैं आप? क्या फायदा चर्च में आने का, एक साथ बैठने का क्या फायदा? अगर मैं किसी के लिए प्रार्थना ना करना कर पाऊं तो मेरा जीवन फिजूल है। मुझे ये जीवन परमेश्वर ने क्यों दिया है? ताकि मेरे जीवन के द्वारा उसकी महिमा हो। वो कब महिमा करेगा? जब मैं प्रार्थना करूंगा। मुझसे प्रार्थना करो। यिर्मयाह तैंतीस का तीन, यिर्मयाह तैंतीस का तीन, मुझसे प्रार्थना करो, मैं तुझे वो बातें बताऊंगा जो तू नहीं जानता है। प्रार्थना करो। उसमें यह नहीं लिखा है कि मुझसे अपने लिए प्रार्थना करो। हम क्यों अपने स्वार्थ में जी रहे हैं? स्वार्थ से बाहर आइए। शैतान का हथियार है कि आपको स्वार्थ में लपेट दे। यही वो चाहता है कि आपके अंदर स्वार्थ भर दे, मेरा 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 मेरा। कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। मैं आपको सच कह रहा हूं, यीशु मसीह आने वाला है बहुत जल्द। जितना आपने समेटा है ना, अगर यीशु आया और आप देख रहे हैं लोगों को जाते हुए आकाश में, और कहीं आपने देखा वो लूत की बीवी की तरह, अरे मेरा तो बंगला है, अरे मेरी गाड़ियां, अरे मेरा धन, पता चला आप वहीं रह जाएंगे। नहीं, मैं स्वर्ग जा रहा हूं, इससे बड़ा धन और कोई नहीं है। और जाते समय आप कभी नहीं बोल सकते मेरा पति रह गया, मेरे बच्चे रह गए। उसने चुना है, उसके स्वर्गदूत आएंगे और जिस पर पवित्र आत्मा की छाप होगी।
इफिशियन 4:20, 4:29, 30। कोई गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले, पर आवश्यकता के अनुसार वही हो जो उन्नति के लिए उत्तम हो, ताकि उससे सुनने वालों पर अनुग्रह हो। 30।
परमेश्वर की पवित्र आत्मा को शोकित मत करो, जिसे तुम पर छुटकारे के दिन के लिए छाप दी गई है।
आमीन। क्या देखेंगे उसके स्वर्गदूत? क्या देखेंगे? क्या देखा था इजरायलियों के गेट पर उस स्वर्गदूत ने, जो मृत्यु का स्वर्गदूत था, जो जान लेने के लिए आया था? लहू। वो लहू की छाप देखी थी उसने, देखी थी? हालेलुया। अभी क्या है? पवित्र आत्मा की छाप। इसलिए पवित्र आत्मा को शोकित मत करो। पवित्र आत्मा शोकित कब होता है? जब आप परमेश्वर पर विश्वास नहीं करते, जब आपके अंदर विश्वास की आत्मा नहीं है। और विश्वास की आत्मा सिर्फ परमेश्वर से ही नहीं होती है। अगर आप ये समझते हैं कि मैं परमेश्वर पर विश्वास करता हूं और अपने माँ बाप पर विश्वास नहीं करता हूं, तो आप परमेश्वर पर भी विश्वास नहीं करते हैं। जो दिखता है अगर आप उसको अपना नहीं मानते हैं तो, तो नहीं दिखता है, आप उसको नहीं कर सकते हैं। पहला यूहन्ना चार का बीस और इक्कीस। जो दिखता है अगर आप उससे प्यार नहीं करते हैं तो जो नहीं दिखता है उससे कैसे प्यार करेंगे आप? नहीं कर सकते हैं प्यार। इसलिए अगर आपके अंदर विश्वास की आत्मा नहीं है तो आप परमेश्वर को समझ ही नहीं सकते, आपके अंदर वो प्रेम ही नहीं आएगा। हेलो, उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान कर दिया और आप क्यों नहीं यीशु को समझ पा रहे हैं? क्यों विश्वास की आत्मा आपके अंदर नहीं है? क्योंकि आप अपने शरीर की इच्छाओं का बलिदान नहीं कर पा रहे हैं। परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान क्यों किया? ताकि आप अपने शरीर का बलिदान करके उसके साथ एक हो जाएं। और हम होना नहीं चाहते एक। वो वासनाएं, वो इच्छाएं, वो लोभ, वो अभिलाषाएं इतना ज्यादा हम पर प्रभावित हैं कि हम उसको छोड़ना नहीं चाहते। यही शैतान हमारे लिए करता है और हम नहीं समझते।
इसलिए वो कहता है कि पवित्र आत्मा को शोकित मत करो, क्योंकि उसकी छाप है। जिस तरीके से उन इजरायलियों के दरवाजों पर यीशु मसीह का लहू था, उसी तरीके से इस अंतिम समय में आज जब पवित्र आत्मा, जब स्वर्गदूत आएंगे तो आपके अंदर देखेंगे कि पवित्र आत्मा है कि नहीं है। आपके गेट पर लिखा होगा मसीह, कोई फर्क नहीं। आपके गेट पर लिखा होगा मैं 25 साल से Bible पढ़ रहा हूं, कोई फर्क नहीं। मैं लाखों करोड़ों दान दशांश देता हूं, कोई फर्क नहीं। पवित्र आत्मा है कि नहीं है? और पवित्र आत्मा कब रहेगा? जब उसका स्वभाव आप में रहेगा। पवित्र आत्मा अपने स्वभाव के साथ रहता है। वो क्यों आया आपके अंदर पवित्र आत्मा? कभी सोचा है कि परमेश्वर का स्वभाव आप में आ जाए? वो नौ फल पवित्र आत्मा के, हालेलुया, गलातियों 5:22-23 में लिखे हुए हैं, गैलेशियन 5:22-23। वो नौ फल आपके अंदर जब पवित्र आत्मा आता है ना, तो वो चाहता है कि नौ फल मेरे बच्चे के अंदर बन जाएं। उसमें क्या क्या है? प्रेम है, आनंद है, मेल है, धीरज है, और कृपा है, भलाई है, विश्वास है, नम्रता है, संयम है।
आनंद है, मेल है, भलाई है, विश्वास, नम्रता है।
ये नौ फलों को वो आपके अंदर बनाता है। कैसे बनाएगा पवित्र आत्मा? जब आप उसका साथ देंगे। कैसे बनाएगा पवित्र आत्मा आपके अंदर नौ फल? जब आप उसके साथ दें। इसीलिए याकूब की पत्री 1:2 में क्या लिखा है कि जब भी तुम में परीक्षाएं आए, इसे आनंद की बात समझो। याकूब 1:2 में क्या लिखा है कि जब भी परीक्षाएं तुम में आए, तुम्हारे जीवन में आए, तो आनंद की बात समझो, क्योंकि इन परीक्षाओं की वजह से तुम में सब्र आएगा। और सब्र को अपना काम करने दो। कैसे सब्र आएगा? जब आप महसूस करेंगे कि कोई भी परीक्षा है, मेरा प्रभु मेरे साथ है, मेरा यीशु मुझे इस परीक्षा से ले जाएगा, तब सब्र आपके अंदर काम करेगा। तब सब्र के बाद विश्राम, विश्वास आएगा, मेरा प्रभु है। कैसे यूसुफ ने काम किया 13 साल? क्या उसने क्या गलती की थी? यूसुफ जैसा जीवन आप जी नहीं सकते। उसके भाइयों ने उसको बेच दिया, क्या कोई गलती की थी उसने? नहीं। फिर वहां जाके पोतीपर के घर में रहा और उसकी बीवी ने गलत इल्जाम लगाया उसके ऊपर, क्या उसने गलती की थी? नहीं। 12 साल तक जेल में रहा, क्या उसने कोई गलती की थी? लेकिन उसके पास क्या था? विश्वास की आत्मा।
उसने एक बार भी Bible में नहीं लिखा हुआ कि उसने प्रभु से कहा कि प्रभु क्या कर रहा है तू। उसने विश्वास दिखाया कि मेरा अच्छा होगा, मेरा प्रभु मेरे साथ है, उसके वचन मेरे साथ है। आपको पता है, अगर आप Bible पढ़ेंगे, आप पढ़ेंगे उनतालीस, चालीस, इकतालीसवां चैप्टर पढ़ेंगे, उसमें लिखा हुआ है कि जिन्होंने यूसुफ को आशीष दी, परमेश्वर ने उनको आशीष दी। आपको पता है पोतीफर को आशीष मिली because of Yusuf. जब पोतीफर यूसुफ को यूसुफ को देने लगा, यूसुफ पर भरोसा करने लगा, यूसुफ की इच्छाओं को पूरा करने लगा, परमेश्वर पोतीफर को बढ़ाने लगा। आप जानते हैं कि परमेश्वर के चुने हुए को ब्लेस करना परमेश्वर का आशीष है, परमेश्वर की आज्ञा है। विश्वास की आत्मा कैसे आप में स्थिर रहेगी? कैसे स्थिर रहेगी आप में? उसके अंदर क्या था? विश्वास की आत्मा। वो दर्शन उसे विश्वास के विश्वास की ढाल के लिए था कि मेरा दर्शन देखा है कि परमेश्वर मुझे ऊंचा उठाएगा। यहां पर कम, कम से कम 613 भविष्यवाणियां आपके लिए हैं कि परमेश्वर आपको आशीष देगा, लेकिन हम विश्वास नहीं करते। हम अपने रोज की दिनचर्या पर विश्वास करते, हम आपके अपने रोज के घर के जो प्रॉब्लम्स हैं उन पर विश्वास करते। नहीं, हमें करना पड़ेगा, हमें उससे एक कदम आगे बढ़ाना पड़ेगा। और ये अगर आपने अभी नहीं किया तो आप पीछे रह जाएंगे। वो याद है बारह साल से लहू की बीमारी से ग्रस्त थी एक औरत, याद है कि नहीं याद है? Bible में लिखा हुआ है कि उसने वैद्यों को दिखाया, पैसा खर्च किया, सारे वैद्यों ने पैसा उड़का हड़प लिया, उसको गलत इलाज करवाया, फिर भी कुछ नहीं हुआ। बारह साल से उसको लहू बह रहा था। लेकिन जब उसने सोचा कि मैं अगर यीशु मसीह के छोर को भी छू लूंगी तो मैं चंगी हो जाऊंगी। हालेलुया। क्या मतलब था छोर को छूने का? वो पूरे कपड़ों को क्यों नहीं छू सकती थी? आपको विश्वास करने से कौन रोकता है पता है? संसार के रीति रिवाज। आप अपने दोस्तों के संग बैठे होंगे और दोस्त कहेगा यार कल हमको ये इतना पैसा चाहिए, भाई मेरे पास तो है, मेरे पास तो है, मेरे पास, और आपने कहा कि नहीं मैं परमेश्वर से प्रार्थना करूंगा। हंसेंगे लोग, <laughs> पागल हो गया तो। परमेश्वर प्रार्थना करने से क्या वो दे देगा क्या?
आप समझे कि नहीं? आपको विश्वास करने से कौन रोक रहा है? संसार के रीति रिवाज। उस बारह साल की औरत को के अंदर जो विश्वास था वो क्यों अब बाहर आया? क्योंकि उसने कहा मैं उसके छोर को भी छू लूंगी, क्योंकि वो बारह साल से लहू की बीमारी से थी। और Bible कहती है जिसको लहू होता है उस औरत को अशुद्ध समझा जाता है। और आज भी कई मारवाड़ी परिवार में हैं ऐसे लोग कि अगर आप उनके घर में जाइए, उन, उनकी औरत को, अगर बीवी को, मां को होता है, वो आप किचन में नहीं जा सकते। Praise the Lord. हजारों की भीड़, हजारों की भीड़, लेकिन उसके अंदर विश्वास की आत्मा ने जन्म लिया। यहूदी की पोशाक सबने पहनी हुई है, एक ही लंबी पोशाक। उस विश्वास की आत्मा से भरी हुई औरत सिर्फ उसी को देख रही है, सिर्फ यीशु मसीह को। और यीशु मसीह ने भी जब उसने छुआ तो चंगी हुई और सामर्थ्य निकला। और यीशु मसीह ने कहा किसने मुझे छुआ है? और एक बार नहीं, दो बार पूछा यीशु मसीह ने कि किसने मुझे छुआ है। क्यों दो बार? क्योंकि वो छुप गई थी, क्योंकि वो छुप गई थी, वो बाहर नहीं आना चाहती थी। और परमेश्वर नहीं चाहता था कि बाहर नहीं आए, वो चाहता था उस विधि को तोड़ना, उस रीति रिवाज को तोड़ना कि गलत है कि कोई भी औरत अगर लहू से बीमार है तो वो छू नहीं सकती है। मैं पवित्र हूं, इस औरत ने मुझे छुआ है और मैं सब ठीक हूं। यीशु मसीह को लोग नबी समझते थे उस समय, लेकिन उसके अंदर विश्वास की आत्मा थी, वो छुप गई। पढ़िए ऐसे आठ का forty seven forty eight, लूका eight forty seven forty eight, जल्दी पढ़िए। जब स्त्री ने देखा कि मैं छिप नहीं सकती, तब कांपती हुई आई और उसके पांवों पर गिर पर सब लोगों के सामने बताया कि मैंने किस कारण से तुझे छुआ और क्यों कर तुरंत चंगी हो गई। तब उसने बताया कि मेरे लहू बहता है, अगर मैं सबके सामने तुझे छूती तो लोग मुझे छूने नहीं देते, मार देते पत्थरों से। उस समय वो आज्ञा थी, अगर लहू से, लहू की बहती हुई कोई औरत किसी को छूती है तो उसको पत्थर से मार दें, लय व्यवस्था में लिखा हुआ है। अगर जिसको लहू की बीमारी है और वो किसी को छूती है तो उसकी मौत पत्थरों से होगी। यह उस समय का कानून था। इसलिए उसने बताया कि मैं लहू की बीमारी से ग्रस्त थी, इसलिए मैंने छोर से छुआ और मैं चंगी हो गई। अड़तालीस क्या कहता है?
उसने उससे कहा, बेटी, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है।
हाँ,
कुश।
आमीन। क्यों यीशु मसीह ने दो बार कहा कि किसने मुझे छुआ है? क्योंकि यीशु मसीह नहीं चाहते थे, अगर वो यीशु मसीह उसको उसी समय छोड़ देते, वो चंगी तो हो गई थी।
तो उसकी विश्वास की आत्मा बुझ जाती। यीशु मसीह नहीं चाहते थे कि इसका विश्वास कम हो। क्या कहा? तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है। क्या विश्वास था उसके अंदर? मरकुस पांच का अट्ठाईस। क्या विश्वास था उसके अंदर? उस औरत के अंदर क्या विश्वास था? देखिए, ध्यान दीजिए, क्या विश्वास की आत्मा थी उस औरत के अंदर? बोलिए, पांच का अट्ठाईस।
क्योंकि वह कहती थी, यदि मैं उसके वस्त्र को छू लूँगी तो चंगी हो जाऊँगी।
आमीन। वो घर से कहती हुई आ रही थी, अगर मैं उसके वस्त्र को छू लूँगी तो चंगी हो जाऊँगी। क्या आप चर्च में आते हुए बोलते हैं कि मैं चर्च में जाऊँगी, प्रभु से प्रार्थना करूँगी और चंगी हो जाऊँगी? कभी आपने कहा है घर से निकलते समय? क्या आपने यहां बैठकर कभी कहा है कि मैं आज यहां पर प्रभु के घर में आई हूं, आज मैं आशीष पाऊंगी? नहीं कहा आपने। वो घर से कहती हुई आ रही है। आप क्या कहते हैं? आप जिसको, जिससे मांगते हैं वो कौन है जानते हैं आप? आप जिससे प्रार्थना करते हैं वो कौन है क्या आप जानते हैं? वो जो आपकी प्रार्थना सुन रहा है वो कौन है क्या आप जानते हैं? वो जो आपकी प्रार्थना सुनकर उसे पूरी करने वाला है क्या आप जानते हैं वो कौन है? नहीं जानते हैं। जिस दिन आप ये जान जाएँगे ना मेरी बहन, उस दिन आपके जीने का तरीका अलग अलग होगा। उस दिन आप गलत निर्णय नहीं लेंगे अपने जीवन में। उस दिन आप उदास नहीं होंगे। उस दिन आप मायूस नहीं होंगे। उस दिन आज दिन आप अपने आप को धिक्कारेंगे नहीं। उस दिन आप संदेह में जिंदगी, डर में जिंदगी नहीं गुजारेंगे। उस दिन आप रोएँगे नहीं। उसके पास विश्वास की आत्मा थी कि मैं उसके वस्त्रों को छू लूँगी तो चंगी हो जाऊँगी। Praise the Lord. अपने विश्वास की आत्मा को रोज चेक करिए। आपको परमेश्वर ने विश्वास की आत्मा दी है और ये काम घर से शुरू करिए। अगर आप अपने घर में रहने वालों पर विश्वास नहीं करते हैं ना मेरी बहन, I am sorry, आप अपने परमेश्वर पर विश्वास नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। मैं आपको लिख के देता हूं। आप अपने अगर मां बाप पर विश्वास नहीं करते जिसने आपको पैदा किया है, आप उस पर कैसे विश्वास करेंगे जिसने आपके मां बाप को पैदा किया है? नहीं कर सकते। इसलिए आपके अंदर विश्वास की आत्मा नहीं है, क्योंकि वो विश्वास की आत्मा आप घर से शुरू ही करना नहीं चाहते हैं। आप अपने मां बाप को बेवकूफ समझते हैं, धिक्कारते हैं अपने मां बाप को, नहीं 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 नहीं, नहीं आप, आप गलत है, आप गलत, आप गलत, नहीं नहीं नहीं, नहीं आएगी विश्वास की आत्मा आपके अंदर।
जो दिखता है अगर उस पर विश्वास करोगे तो जो नहीं दिखता है उस पर भी विश्वास करोगे। Praise the Lord. कौन आपको रोकता है? इब्रानियों बारह का एक। अभी मैंने वचन शुरू ही नहीं किए, ये तो पवित्र आत्मा की कृपा है जो हालेलुया सोचकर कुछ और आया था, कर कुछ और रहा हूं। इब्रानियों बारह का एक।
इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए है, तो आओ हर एक रोकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप को दूर करके वह दौड़ जिसमें हम दौड़ना है धीरज से दौड़ो।
आमीन, आमीन। उलझाने वाले पाप, अगर आप संदेह करते हैं परमेश्वर पर तो आप पाप करते हैं। ये कौन है? शैतान आपको उलझा रहा है। उलझाने वाले पाप आपको उलझा देता है, आप ही में उलझा देता है। शैतान का मकसद क्या है? आपको उलझाता है। कब उलझाता है? जब आप अपने मुंह से नेगेटिव निकालते हैं। परमेश्वर देखो, वो आपके मन को नहीं जानता शैतान। शैतान को आप अपने मन में लाते हैं, आप दरवाजा खोलते हैं। जब आप मुंह से कहते हैं, अंगीकार करते हैं कि मेरा कुछ नहीं होगा, मेरा पति भी कमजोर है, मैं भी कमजोर हूं, नहीं होगा कुछ भी। आप जब खुद अंगीकार करते हैं नेगेटिविटी का, तो शैतान आपकी कमजोरी को ले लेता है, फिर आपके अंदर उलझाने वाले पाप डालता है, संदेह डालता है, इनसिक्योरिटी डालता है, डर डालता है। और आप, क्योंकि आपके पास विश्वास की आत्मा नहीं है, इसलिए आप उलझाने वाले पाप में आ जाते हैं और आप रोते हैं और शैतान हंसता है कि मैंने इसको उलझाने वाले पाप में डाल दिया ताकि इसकी दौड़ कम हो जाए। क्या चाहता है? इस कारण जब वो गवाहों का ऐसा बड़ा बादल है तो आओ हम हर रोकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप को दूर करके वो दौड़ जिसमें हमें दौड़ना है धीरज से दौड़ें। परमेश्वर क्या चाहता है कि आप अपने जीवन में दौड़ें, लेकिन शैतान आपके अंदर उलझाने वाले पाप लाकर आपको लंगड़ा बना देता है, आपको लंगड़ा बना देता है, आप चल भी नहीं पाते। परमेश्वर चाहता है आपको दौड़ाना, इसलिए ग्यारह का लास्ट कहिए, इब्रानियों ग्यारह का अंतिम क्या है? हिब्रू ट्वेल्व ट्वेल्व थर्टीन।
इसलिए ढीले हाथों और निर्बल घुटनों का सीधे करो और अपने पाँव के लिए सीधे मार्ग बनाओ।
आमीन। अपने हाथों को क्या है? प्रार्थना करो, अपने हाथों को, घुटनों को सबल करो, प्रार्थना करो।
कितने दिन प्रार्थना, कितनी देर प्रार्थना करते हैं आप लोग? आप परमेश्वर से रिश्ता बनाना चाहते हैं, कितनी देर परमेश्वर के संग रहते हैं आप? बिना रहे आप समझते हैं कि आपका रिश्ता बन जाएगा। मेरा नाम अनिल कोचर है, प्रभु ओके, रिश्ता बन जाएगा। हमें 24 घंटे प्रभु में रहना है। मैं 12 घंटे Bible पढ़ता हूं और 3 घंटे मैं प्रार्थना करता हूं रोज रोज। आज शाम को बैठूंगा, घर जाऊंगा, खाऊंगा, थोड़ा सोऊंगा, उसके बाद फिर प्रार्थना में बैठूंगा। कौन सी प्रार्थना करूंगा? धन्यवाद की प्रार्थना कि आज मैं बोल पाया। कभी आपने घर में जाके धन्यवाद की प्रार्थना की कि मैं आज कलीसिया में सुन पाया? बहुत जरूरी है। कलीसिया आने से पहले प्रार्थना करिए कि मैं कलीसिया जा रहा हूं। अपने आप को लहू के बाड़े में बांधिए। फिर कलीसिया से आकर प्रार्थना करिए कि मैं समझ पाया, तो वो वचन आपके अंदर रहेगा। बहुत जरूरी है। विश्वास की आत्मा आपके अंदर ऐसे नहीं बनी रहेगी, क्योंकि शैतान का मकसद है आपके विश्वास को तोड़ना। शैतान का यही मकसद है। आप जरा से बीमार हुए, आपका विश्वास कमजोर हो गया। आपके पड़ोसी ने आपको गाली दे दी, आपका विश्वास कमजोर हो गया। घर में कुछ बात हो गई, आपका विश्वास कमजोर हो गया। आपकी जेब कट गई, आपका विश्वास कमजोर हो गया। अरे इन छोटी छोटी चीजें हमारा विश्वास कमजोर करेंगे। क्यों? क्योंकि आप बपतिस्मे के समय पूरी तरीके से मरे नहीं हैं। बपतिस्मा अगर आपने सही नहीं लिया, अगर आपने शरीर का बलिदान नहीं किया, तो आप यीशु के बलिदान को नहीं समझ पाएंगे, नहीं समझ पाएंगे आप। वो यीशु है जो आपके लिए मरा और मर के जिंदा हो गया और आज भी जिंदा है। Praise the Lord. मैं जो कह रहा हूं आपको समझ में आ रहा है? कितने विश्वास कर रहे हैं? मैं सच कह रहा हूं, आज का वचन आपने अगर विश्वास के संग कबूल कर लिया, आपका जीवन बदल जाएगा।
जितने भी Youtube में देख रहे हैं और जूम मीटिंग में देख रहे हैं, मैं आप सबको कह रहा हूं, विश्वास की आत्मा को बना के रखिए और जो आप Youtube में देख रहे हैं उसको शेयर करिए ताकि दुनिया तक पहुंचाइए इस वचन को। आप सिर्फ फोन पर शेयर का बटन अपना सब्सक्राइब करेंगे, लेकिन औरों को आशीष मिलेगा, उसका प्रतिफल आपको मिलेगा। हालेलुया। मैं विश्वास करता हूं कि आज का वचन आपको अच्छा लगा है। हालेलुया। जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। कोई बोलेगा हालेलुया, हालेलुया। बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की।